Hello everyone, Lakshya YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। आज हम अपने इस वीडियो में बात करने वाले हैं RCI द्वारा जारी किए गए एक सर्कुलर के बारे में। जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हो, यहाँ पे बताया गया कि RCI ने सर्कुलर जारी कर दी, बड़ी अपडेट। और इस सर्कुलर में क्या बताया गया कि किस तरह से जो भी प्रोफेशनल हैं, जो भी स्पेशल एजुकेशन की फील्ड में काम कर रहे हैं, तो वो अपने CRE जो पॉइंट है उनको Free मे कैसे प्राप्त कर सकते हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जो भी प्रोफेशनल हमारी फील्ड में काम कर रहे हैं तो उन सभी को फाइव इयर्स के बाद अपना जो सर्टिफिकेट है, RCI रजिस्ट्रेशन जो करवाया वो उन्होंने, तो उसको रिन्यू करवाना पड़ता है, जिसके लिए उनको सौ पॉइंट इकट्ठा करने पड़ते हैं। अगर वो सौ पॉइंट इकट्ठा नहीं करते हैं तो उनका जो डिग्री है या डिप्लोमा है तो वो रद्द कर दिया जाता है। इसको लेके RCI ने बहुत बड़ी जो अपडेट दी है कि आप, क्योंकि आज से पहले अगर आपने CRE की है तो वो आपने पैसे दे के की होगी, जिसकी फ़ीस लगती है और तब आपको पॉइंट मिलते हैं। बट ये आप Free में CRE पॉइंट प्राप्त कर सकते हैं और हम दिखाने वाले हैं आगे सर्कुलर में कि कैसे कैसे आपको ये CRE पॉइंट मिलेंगे Free में। तो चलिए देखते हैं ऑफिशियल ऑफिशियल सर्कुलर कि उसमें क्या कहा गया है। जैसा कि आप ये देख रहे हो, ये ऑफिशियल सर्कुलर आया है RCI की तरफ से, जो कि कल आया है। और इसमें बताया गया है कि जो भी एज पर द गाइडलाइंस जो CRE होती हैं, for CRE the council will grant free CRE points to student pursuing RCI approved training program for attending various government activity program with maximum ten points per year, per year sorry. तो आप पर ईयर टेन पॉइंट प्राप्त कर सकते हैं Free में, वो भी। तो इन्होंने बताया कि कुछ इसके लिए आपको जो भी वेरियस गवर्नमेंट एक्टिविटीज़ हैं और प्रोग्राम है उनको आप अटेंड करके और आप ऐसे Free में टेन पॉइंट प्राप्त कर सकते हैं। तो इन्होंने वो भी बताया कि कैसे कैसे आपको कितने पॉइंट मिलेंगे और क्या क्या उसके लिए करना होगा। यहाँ पे इन्होंने बताया कि the CRE points gain by student by participating in following activity by DEPwD apart from their regular curriculum. तो यहाँ पे इन्होंने एक्टिविटी मेंशन की है और CRE पॉइंट कि UDID card application, अगर आप UDID card application fill करवाते हैं तो उसके लिए आपको वन CRE पॉइंट मिलेगा 25 UDID applications करवाने के बाद। तो अगर आप 25 बच्चों के UDID application form fill करवाते हैं तो उसके लिए आपको एक पॉइंट मिलेगा, एक CRE पॉइंट।
उसके बाद अगर हम दूसरे की बात करें तो आपको जो पार्टिसिपेशन इन दिव्या कला मेला, जो कि दिव्या कला मेला लगते हैं, तो अगर आप दो दिव्या कला मेला विजिट करते हैं तो आपको एक सी आर ई पॉइंट मिलेगा। पार्टिसिपेशन इन ADIP, मतलब जो एड्स एंड अप्लाइंसेज होते हैं, तो अगर वो कैंप आप अटेंड करते हैं, one C R E point for ten registration for aids and appliances, तो अगर आपने टेन रजिस्ट्रेशन किए हैं फॉर एड्स एंड अप्लाइंसेज के लिए तो आपको वन सी आर ई पॉइंट मिलेगा। उसके बाद Nirmaya scheme registration for P W D, इसके लिए वन सी आर ई पॉइंट मिलेगा आपको ट्वेंटी फाइव एप्लीकेशंस करवाने के बाद। ये बीमा से रिलेटेड स्कीम है। उसके बाद इंटरनेशनल सेमिनार वर्कशॉप है कि आपको one C R E point each international seminar workshop का मिलेगा। उसके बाद अगर आपने आरसीआई फ्री वेबिनार्स किए हैं तो one C R E point for each day मिलेगा आपको। तो आप देख सकते हो कि ऐसे करके आप फ्री में, इन्होंने बोला कि टेन पॉइंट्स पर ईयर ले सकते हो, तो फिफ्टी पॉइंट्स आपके बन जाते हैं। अगर हम पाँच साल की बात करें, पाँच साल में आपके, जो कि जिसका कोई चार्ज नहीं लेंगे ये। अगर आप खुद से एफर्ट कर रहे हो, फील्ड में काम कर रहे हो, तो आप उनसे अपने पॉइंट्स ले सकते हैं। तो ये आरसीआई ने बहुत ही अच्छा एक एफर्ट किया है कि इससे सोसाइटी में काम भी होगा और उनको उनके काम का बेनिफिट भी मिलेगा। अगर हम कोई भी काम करते हैं तो उसके लिए उनको एक मोटिवेशन मिलेगा कि उनको सीआरई पॉइंट मिलने वाला है उस चीज़ के लिए। वैसे काफ़ी सारे जो फील्ड में काम कर रहे हैं प्रोफेशनल, वो पहले भी ये काम करते हैं, तो बट उनको अब ये है कि अगर वो ये काम करेंगे तो उनको फ्री में सीआरई पॉइंट्स भी मिलेंगे फिर। तो आप देख सकते हो, और अगर आप भी ऐसा कुछ काम कर रहे हैं तो उसके बदले आप सीआरई पॉइंट ले सकते हैं। और ऐसी और भी इन्फॉर्मेशन पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं ताकि जब भी हम वीडियो अपलोड करें तो तुरंत आप तक नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, साथ में शेयर भी करें। Thank you.